आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस का जो मौजू है वो पीटीआई की हुकूमत की तरफ से अपने मुखालिफीन पर प्रोपेगेंडा की ऑनस्लॉट करके हमें भी उसका हिस्सा बना दिया गया है। मुझे भी और मेरे भतीजे हैं ज़ाहिद बहार हाशमी, वो भी आपके पास साथ मौजूद हैं। मुख्तलिफ फ़िगर पेश कर रहे हैं। मैं तो उनका नाम कभी सुना नहीं था। वो जो आजकल अकबर है, क्या नाम, शहजाद शहजाद अकबर। रात में टीवी पे मैंने सुना ख़ुद कि वो हमारा नाम भी शामिल कर रहे हैं और कह रहे थे कि कोई पता नहीं दो सौ अरब, कभी कहते थे चौबीस अरब कि उन्होंने मुस्लिम लीग वालों से रिकवर कर लिए हैं। जो हमारे हिस्से में उनके इरशादात थे वो ये था कि सात एकड़ उन्होंने ज़ैद बहार हाशमी से रिकवर करके तकरीबन चार करोड़ रुपया की रिकवरी उन्होंने डाल ली है। अब मेरे बारे में फिर कहा कि साठ एकड़ रकबा जो है औकाफ का वो भी इनके पास है और इसको बेस बना के फिर उन्होंने जो उनका वतीरा है गालम गलूच की पूरी जो ब्रिगेड है उनका सोशल मीडिया के ज़रिए वो ऐसा कर रहे थे कि हमने सारा कुछ ले भी लिया है और ये उनकी चोरी थी। अब अजीब गरीब बात है कि भाई ज़मीन भी यहीं पड़ी है, पाकिस्तान के अंदर, यहाँ होगी कहीं होगी, शायद लाहौर में होगी या शहर गिलगित में होगी हमारी ज़मीन। उन्होंने कहाँ से रिकवर की है? ज़ैद बहार के पास तो कभी जिक्र ही नहीं था, मौजूद भी नहीं कोई चीज़ थी। मेरे बारे में भी ये हवा के अंदर जो बातें करते हैं, या तो आज उन वहाँ हम हमारी उस ज़मीन पे जो उन्होंने लिए वहाँ उनके बुलडोज़र खड़े होते, या चलो एक कागज़ से दूसरे कावर कागज़ पे उन्होंने कब्ज़ा कर लिया होता या हुकूमत वक्त ने अपने नाम कर लिया होता। कोई चीज़ हुई नहीं है, कोई एक्टिविटी भी नहीं हुई है। हैरान हो रहा था मैं Khabren सुन के नेशनल हुकअप पे। मेरे तो वहमो गुमान में भी नहीं आता था कि इतना झूठ भी कोई बोल सकता है। एक आदमी जो है जो बड़ा यकीन माने, पहले मैं आज तक मैंने कोई ऐसे अल्फाज इस्तेमाल नहीं किए, लेकिन उन्होंने उन्होंने अपने किरदार से पूरी जो ये जो गवर्नमेंट चल रही है, जिस तरीके से यार को खुदा का खौफ करो, कोई तो कौम को कोई कागज़ दिखा दो। तुमने जो हमसे रिकवर कर लिया है वहाँ पे खड़े होके कौम को दिखा दो। कोई किसी जगह पे कुछ होता भी नहीं है, आराम से बैठ के झूठ बोल बोल देते हैं। और हम जो आज बात करना अगर कर रहे होते कि ये कौम को इन्होंने जितना महंगाई के अंदर मारा है, महीने में तीन दफ़ा चार दफ़ा वो पेट्रोल की कीमतें, डीजल की और एनर्जी की कीमतें बढ़ा देते हैं, चीनी की कीमत, सिर्फ ये ऊंचा ये ऊपर का जो है प्रोपेगेंडा मशीन चला के नीचे से कौम की जेब को काटना शुरू कर देते हैं। कौम देख रही होती है वो ज़ैद बहार हाशमी जावेद हाशमी के इन्होंने तो कहा कह दिया है हमने पाँच करोड़ ले लिए हैं, लोग खुश भी होते हैं जो हमारे मुखालिफ हैं, ये जो इमरान खान को सपोर्ट करने वाले हैं, वो कहते हैं, यार, ये अचीवमेंट नहीं है। इतने अरबों रुपए ले लिए उन्होंने। वो बेचारों को पता ही नहीं होता उनकी साथ जेब काटी जा रही होती। हम बैठ के उनका मुकदमा लड़ते जिनकी जेब काटी गई है, हम अपनी दुखड़ा कौम के सामने पेश कर रहे होते हैं कि किस तरीके से इन्होंने ये ये तरीके वारदात कैसे इनको आता है। दुनिया की वारदातें बड़ी पड़ी हैं हमने। बहुत बड़े बड़े दुनिया के ऊपर जिन्होंने दुनिया को बेवकूफ़ बना के फ्रॉड के अजीम मकसद उस मंजिल पे बैठे हुए थे, ये इन्होंने उनका, उनको भी पीछे छोड़ दिया है। और दुख ये हो रहा है कि इमरान खान, जिसने पहले भी उससे मैंने कहा था कि अगर आप हुकूमत ये इस तरीके से लेंगे, हुकूमत को आप कहते हैं सुप्रीम कोर्ट हमारा साथ देगी, हमारे पास अस्करी क़यादत हमें हुकूमत देना चाह रही है, हाशमी साहब आप हमारे इक़्तिदार लेने के ख़िलाफ़ हैं। मैं कह रहा था इमरान खान, ये तुम जो ले रहे हो ये तुम्हें लेने के देने पड़ जाएंगे। तुम तो अल्लाह के फजल करम से फांक हो, तुम्हें तो तुम्हारा कोई जाएगा भी नहीं। कौम जो है इसमें लूटी जाएगी। एक मुल्क था जिसमें उन्होंने मार्शल लॉ को उतार दिया था, जिसको हम बर्मा कहते हैं, वो उसको म्यांमार कहते हैं। वहाँ पे आज भी, आज सुबह फिर मार्शल लॉ लग गया है, क्योंकि जो क़यादत आई पूरी दुनिया ने उसको नोबल प्राइज़ दे दिया था, जो वज़ीर आज़म वहाँ की बनी है। उसने फ़ौजियों के साथ, वहाँ की अस्करी क़यादत के साथ मिलके वहाँ की जो रोहिंगे रोहिंग्याज हैं मुसलमान, एक नोबल इनाम याफ्ता औरत ने जब अपनी कौम के साथ फ्रॉड किया, आज उसको अस्सी अक्सरी क़यादत ने उतार के फेंक दिया है। यही तमाशा यही होगा। मैंने इमरान से यही कहा था कि तुम तो तुमने कोई नोबल इनाम भी नहीं लिया हुआ, तुमने सिर्फ एक क्रिकेट के अंदर तुम कहते हो कि मैंने वर्ल्ड कप जीता है। जीता जीता तो एक पूरी टीम ने था। बहरहाल आपने उस फ़ायदा उठाया, आपने शौकत खानम अपने माँ के नाम पर कौम से फ्रॉड किया। अब जो अपनी माँ के नाम पे फ्रॉड कर सकता है तो ये कौम तो उसकी माँ नहीं है, ये सरजमीन तो उसकी माँ नहीं है। जो अपनी माँ रोश शौकत बेगम का नाम रख के मैं दस हज़ार दफ़ा कहें मेरे सामने आके बात करे, मेरे मुझे उसने कहा, मैंने कहा कि लोग कह रहे हैं तुम शौकत खानम के नाम पे चंदा लेके अपना घर बना रहे हो, वो वहाँ पे क्या उस जगह का नाम क्या, बनी गाला में। तो बखुदा उसने मेरी बात को गलत नहीं कहा। हाँ वो को पैसे लग गए थे तो फिर हमने दे दिए थे। अपनी माँ के नाम पे पैसे लेके अवाम का पैसा अपने घर बना रहा है जो आदमी, उसके बाद मेरा तो मैंने उसी वक्त से सोचा था ये कौम के साथ बड़ा फ्रॉड करेगा और कौम को समझ भी नहीं आएगी ये इतना बड़ा फ्रॉडिया है। उस दिन से मेरा उसके ऊपर यकीन नहीं रहा। फिर वही पैसा जो शौकत खानम का था, आज फिर कहता हूँ, उसको बैनुल अक़वामी आइलैंड्स के अंदर लगा दिया जुए पे, वो पैसा जुए का वहीं पे डूब गया। फिर उससे बड़ा झूठ बोला कि वो पैसा वो हमें फौरी दे देंगे और पैसे पहले से ज़्यादा देंगे। कौम चुप कर गई। आज तक कौम तो चुप है, किसी ने पूछा नहीं है कि ये इतना वलीउल्लाह है, लेकिन वो पैसा वापस ही नहीं आया।
माँ के नाम पे पैसा लेके वो भी डूब गया। तो जो आदमी पचास करोड़ तो खुद मानता रहा कि नवाज़ शरीफ की फैमिली ने दिया है उसके के लिए सत्तर करोड़ में का कहता था, चाहिए था मुझे। तो ये इतना बड़ा फ्रॉड कौम के साथ करके फिर पैसा जो इन्वेस्ट किया है, वो करा कर दिया है वहाँ सेवन स्टार होटल जो है वहाँ रा, रावल लेक के करीब। जब सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि ये नाजायज़ जगह पे बन रहा है। जो अभी आगे इन्वेस्टमेंट भी करता है वो जिसकी कोई कानूनी तौर पर कोई जवाब नहीं है। जो घर बनाया है उसकी भी बगैर इजाज़त के, बगैर कानूनी ज़रूरत के पूरी किए बगैर कब्ज़ा करके अब आके तीस साल बाद उसको लीगलाइज करा दिया है अपने वज़ीर आज़म की कैबिनेट में से। कौम के पैसे के साथ वो ये करता है और दूसरों के साथ आप अंदाज़ा करें ज़मीन पे, आसमान पे, किसी जगह पे भी मेरा, मेरी फैमिली का कहीं कोई दस रुपए का भी लेके आएँगे तो हम तो शर्म से मुँह छुपाते फिरते फिर, फिरते होंगे कि यार ये उन्होंने तो तलाश कर लिया है, हमने पैसे लिए हुए हैं। हमने ये जंग लड़ी है पूरी उम्र एक पॉलिटिकल वर्कर, लीडरशिप तो मैं कहता ही नहीं, मैं एज ए वर्कर भी अपने आप को साफ रखा है, एक एक पैसे का हिसाब दिया है। अब ये नैब जो है चोरों की नानी, पहला बंदा मैं हूँ जिसने कहा कि ये अब उसका नाम आ गया आदम, फारूक आदम। पहले दिन मैंने जाके नैब के मरकजी दफ्तर के बाहर इस्लामाबाद में मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की अटक किले के बाहर कि ये आदम या ये फारूक आदम नहीं है, ये आदम खोर है। आज वो बंदा जो है वो फ्रॉड शीट में वो उनके साथ मिला हुआ है।
यहाँ मुकदमा चलाने वाला भी वही था, मियाँ साहबान पे, सब पे। आदम खोर का बना हुआ था, ताकत। मैंने कहा, तू आदम खोर है, मुझे नहीं परवाह इसका, कौन क्या लेगा असर। चलाते हैं हम पे। मैं कहा, आदम खोर हो तुम तुम झूठे मुकदमे चला रहे हो। नवाज़ शरीफ पे भी, हर आदमी पे तुम चला रहे हो। जब से नए बनी है, इक्कीस साल हो गए हैं। लोग डर के बोलते नहीं थे। मैं इक्कीस साल से कह रहा हूँ, ये चोरों की नानी है, ये अदारा। ये सियासत सियासत को तीन तीन उनकी पार्टियों को तकसीम करने के लिए, मुस्लिम लीग नून को ख़त्म करने के लिए, ये अस्करी क़यादत के हाथ में एक वेपन है, हथियार है। परवेज़ मुशर्रफ ने इसको बनाया था। वो खुद चोरी के अंदर वहाँ बैठा है, मुँह काला हुआ है, अब बोलता भी नहीं है। चार जर्नैल जो नैब के चेयरमैन थे, सारे के सारे चोर निकले हैं, सारे के सारे चोर निकले हैं। हुकूमत चलाना इनको कहाँ आता, उन्होंने चलवाना था जिन्होंने, वो सर पकड़ के पीट रहे हैं, रो रहे हैं कि हमने क्या किया। क्या कहते, तुम खुद चोर हो, पीछे बैठे। जितने ये सिलेक्टर्स हैं सारे चोर हैं। जितने जर्नैल अभी लिविंग ये जर्नैल बैठे हुए हैं और ये जो रिटायर्ड जर्नैल हैं, सारे के सारे चोर हैं, मुल्क को लूट के खा रहे हैं। बंदा बाहर बिठा देते हैं किसी को वज़ीर आज़म, किसी को कुछ, उसके मुंह में लॉलीपॉप दे देते हैं। बदकिस्मती है हमारी, कहाँ रोएं, किसको कहें। हमारे मौलाना साहब तो कहते हैं हम रूठे हुए हैं, हमें गिला है। मौलाना फ़ज़लुर रहमान साहब, हमें कोई गिला है। हम तो गिला भी, मैं मैं तो गिला भी नहीं, नहीं करता, मैं कहता हूँ चोर है। इन चोरों को कौन संभालेगा? मुल्क ख़त्म होगा तो ये ख़त्म होंगे। बदकिस्मती है। कोई चोर इंडिया से लड़ना चाहता हो तो लड़ सकता है।
वही लड़ेगा जो घर का मालिक होगा, जो घर की चोरी कर रहा है, वो घर के दुश्मनों के साथ भी सुलह कर लेगा। और हमारे तमाम जर्नैलों ने सुलह की। अयूब खान ने वहाँ जाके कहा कि हम कॉन्फेडरेशन बनाना चाहते हैं, नेहरू को कहा। नेहरू ने कहा, भाई कॉन्फेडरेशन किसके खिलाफ? चाइना के खिलाफ। कोई शर्म करो। ये अपनी कौम के खिलाफ तीनों चारों जर्नैल दिल्ली में जाते हैं, क्या करने जाते हैं? फिर जब रिटायर होते हैं, आपके सारे के सारे जो आ, हैं कमांडर चीफ्स मुल्क से बाहर बैठे हुए हैं। एक और बैठा हुआ है जो यकीनन चोरों की भी नानी है, असलम बेग साहब। किसके पैसे उसने खाए हैं? कोई यूनुस हबीब ने दिए, जिसके सबके खा के पी के बैठ गया है। अब असलम बेग को कौन पूछे? ओ भाई असगर खान केस चलाओ, फांसी दो सबको। लेकिन चूंकि आप लोगों ने उसको भी बचाना है, परवेज मुशर्रफ को भी बचाना है, पाशा जनरल को भी बचाना है, कियानी के दौलत को भी बचाना है, मुल्क बचाना तो आपकी प्रायोरिटी नंबर वन रह नहीं गई बदकिस्मती से। आप खुद चोरियां करते हैं और चोरों को आप अब पनाह देते हैं, तहफ़्फ़ुज़ देते हैं, तो मुल्क कैसे चलेगा? ये कौम तो इतनी महंगाई बर्दाश्त नहीं कर सकती। जहाँ की गंदम आप, अपनी है, चीनी अपनी है, हर चीज़ अपनी है, लेकिन वो आप अंदाज़ा करें रेकोडेक के अंदर, बलूचिस्तान के अंदर कितने अरबों रुपए हम भर रहे हैं। ये अभी ये फसाद शीट जो है कितने अरबों रुपए ये इमरान खान भर रहा है। भाई क्यों भर रहे हो तुम? उसमें से कमीशन ले रहे हैं, कहते हैं हम नहीं ले रहे। हम भी कहते हैं यार ये तो ईमानदार बंदा है। तो ऐसी सूरत हाल में पाकिस्तान बड़ी मुश्किलात में फंसा हुआ है। दुश्मनों से तो बचते, वो तो वहाँ वो तुम हमें माफ़ नहीं करेंगे, लेकिन अपने ही लूट रहे हैं, अपने ही खा रहे हैं। भाई मैं इतनी बातें कर रहा हूँ, मुझे अंदर करो, जेल में डालो, नैब का जो बहुत थर्ड क्लास बंदा है, इस वक्त जो चेयरमैन है, जावेद इकबाल मैं, मेरा बहुत जानने वाला है, मिलने वाला है, मिलने वाला है मेरा, चोरों की नानी। क्या दौर आया हुआ है? कौन लोग मुल्क चला रहे और जो एक एक बंदा खाता है, उसकी तरक्की कर देता है इमरान खान। उसका केस कहता है, मैंने लड़ना है। ये तो ये तो दुनिया में किसी तख्ता ज़मीन पे ये हो नहीं रहा। अलबत्ता बर्मा में हो रहा है। सू की है उसका नाम वज़ीर वज़ीर आज़म जो है, उसको इस वक्त जो है सू की को, सू की सू की को उन्होंने गिरफ़्तार कर लिया। वो उल्लू की पट्टी जब वो सारे अहकामात मान के उसने इकतदार को ले लिया, जैसे हमारे इमरान खान तो खैर उससे भी थर्ड क्लास आदमी है, उसका तो नोबल प्राइज़ है, वो तो उसने पूरी, ये तो ये बेचारा तो इसमें बहुत छोटा बंदा है, सू की इससे बड़ी औरत थी, पूरी जेलें काटी। ये कहता है जिद्दोजहद की है, एक दिन के लिए जेल में गया था तो रोता हुआ मेरे पास आ गया उसमें कोट कोट लखपत जेल में, कि मैंने क्या कहा, मैंने सोचा कि यार एक आदमी छः साल से बैठा हुआ है, मैं तो एक दिन के अंदर मैं मर, मर रहा था। रिश्तेदारों को कहा मुझे निकलवाओ। अब लोग कहते हैं वो अपनी हमशीरा से सिलाई मशीनों का हिसाब ले, वो बेचारियाँ तो भाग के वही छुड़वा रही थी इमरान खान को जेल से एक दिन के अंदर। वो भी जेल में नहीं था, जेल का हॉस्पिटल जो थर्ड क्लास होता है ना अपना कैदी, वो जाता है जेल के अस्पताल में, जेल के अंदर अस्पताल जो होता है। ये वो जेल काट के कहते हैं मेरे उस एक साल को, जैसे वो कहते हैं ना कि अगर दो नमाज आप नफल पढ़ेंगे खाना काबा में तो अगले जहान में सत्तर हज़ार का सवाब मिलेगा। ये कहता है जो एक दिन में जेल में मैंने काटा था उसको बाईस साल की जिद्दोजहद के मुताबिक लिखो, अंदाज़ा करो। तो ये एक बदकिस्मती से हमारे जो जर्नैल हैं वो भी करेक्टर का मुजाहरा नहीं किया, जो सारे मिल के बैठे हुए एक एक के ऊपर तो अब किताबें लिखी पड़ी हैं ना, हर एक का किरदार किताबों में खुद जर्नैलों ने लिख दिया है। इसलिए अगर इमरान जैसा थर्ड क्लास भी उनको गालियां देता था, उसी को उन्होंने वज़ीर आज़म बना दिया।
हम तो उनको सारी उम्र यकीन करें, जब बात आती है तो मैं रह नहीं सकता। मैं कल रात एक हादिया हाशमी वो बच्ची है, वो बड़े अच्छे आला तरीन गाने गाती है, कमाल के आपने शायद सुनी भी ना हो। वो मुल्क के अंदर एक बहुत बड़ा निकल के आया हुआ है। तो वो दो उसने गाने गाए, ये पुत्र हटाते नहीं बिकते, तू लफ्जी फिरे बाजार को। दूसरा, वह वतन के सजीलो जवानों। मैं रात को, कल रात को, आज वाली रात नहीं जो कल रात थी, तीन बजे उसके ये गाने, ये तराने सुन के मेरी आंखों में आंसू थे अपनी फौज के लिए। मेरे नौजवान हैं, सजीले हैं, कुर्बानियां दी हैं, जर्नैल भी शहीद हुए हैं और रोज़ाना हमारे नौजवान भी शहीद हो रहे हैं। हम तो उनको सलाम करना चाहते हैं। ये बीच में ये जो आ गए हैं माल लूटने वाले, सारे ये कोर कमांडर, सारे चोर, कोई एक दो बच गए तो कोई बच जाएंगे, बैठते ही चोरी। फिर कहते हैं जी कि वो बा फलां बात हमारा नाम न ले। वो कौन है हमारा फैज़ हमीद, फैज़ हमीद या हमीद फैज़ जो भी है, जनरल फैज़ भी, और जनरलों का जनरल हमारा अजीम जनरल बाजवा साहब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। तो ये ये इस मुल्क का, इस मुल्क की ये किस्मत लिखी थी। और वो जो मुझे, मैं ये कोई छोटी बात नहीं कर रहा कि हमारे साथ अगर वो ये करते हैं कि जो वकूआ नहीं हुआ, कोई एक थोड़ा थोड़ा सा लोगों को बता तो लें, ये जावेद हाशमी इसके रिश्तेदारों से ये हमने कागज़ पे ज़मीन ले ली है, या ये हमारे बुलडोज़र खड़े हैं और ये उनके जो कोई चीज़ हुई नहीं है, फिर इनकी बातों पे कौन यकीन करेगा, कौन मानेगा इनकी बातों को? इतने झूठे हैं हमारे यहाँ। एक झूठे होते हैं, दूसरा कहते हैं सही ऐसे ही शाहजहानी कूड़ है, शाहजहानी कूड़ा हमारी सराइकी में कहते हैं, सही है शाहजहानी कूड़ है। और शाहजहान के दौर में कोई बड़ा झूठ बोल नंबर वन पे जो आता हो कहना, जो शाहजहान नहीं था बादशाह, उसके दौर में जो अव्वल आता हो तो झूठ बोलना, वो बोलने में तो उसको हम कहते हैं शाहजहानी झूठे या शाहजहानी कूड़े। तो ये पूरी कौम को बता रहे हैं, ये शाहजहानी कूड़े निकल आए हैं। इमरान खान इतना कूड़ा है, इतने झूठ बोलता है, पता नहीं रात को नींद कैसे आती होगी। वो कुछ खाए पिए बगैर कैसे नींद आती है आती है तो फिर ठीक है। तो ये आप इस काम को इसमें ना डालेंगे। आप मुझे बताएँ, जिस मुल्क का एक वज़ीर दिफा वो कहता है एक दिन की मार है ये इमरान खान, खटक साहब, क्या नाम है, परवेज़ खटक, वो बंदा बड़ा सच्चा है, वो खा भी ले तो नज़र नहीं आता। हमारा दोस्त है, बाहर हम उसकी इज़्ज़त करते हैं, एहतराम करते हैं। मेरा बहुत ही उस अकेला आदमी है, जब मैंने पार्टी छोड़ी थी तो उसने फ़ोन किया था कि क्यों छोड़ते हैं आप, ये सारे ऐसे ही हैं, तुम अच्छे आदमी हो, तुम क्यों छोड़ते हो। तो हमारे ताल्लुक वाला है, लेकिन उसने ठीक कहा। अब जो जिस वज़ीर आज़म का एक वज़ीर कहे कि एक दिन की मार हो तुम, टीवी पे खड़ा होके कहे, दोबारा उसे पूछेंगे, अगर खटक नहीं होगा मैं भी होऊंगा, दोबारा पूछेंगे, मैं कहूँगा नहीं जी नहीं, इमरान खान तो हमारा लीडर है। छित्तर भी लगा लिए टिका के, ਸੱਤ ਖੱਲੇ ਪੱਗ ਝੱਲੇ, ਸੱਤ ਖੱਲੇ ਪੱਗ ਝੱਲੇ, और रोज हर वजीर उसको मुंह पे लगा देता है। जो साथ वाले हैं वो भी, जो पीटीपी के लोग हैं, जो बाहर से आए हैं, वो कहते हैं तू बड़ा कपा कप्तान है, तू बेईमान है, तू झूठा है, वो सारे वजीर बनाते हैं उनको। तो एक बदकिस्मती है कि मुल्क को इन्होंने एक गहरे गड़े में मईशत को डाल दिया है। अब वापसी बड़ी मुश्किल होगी। ये हुकूमतें, मैं कभी बड़ी पेशीन गोइयाँ नहीं करता, लेकिन मैं एक बात हमेशा कहता हूँ कि हम आप भी कहता हूँ, मैं बिल्कुल ये अपील भी करता हूँ पीडीएम से भी सबसे भी कि इमरान खान को मत हटाओ।
वो दीवार खस्तगी है, दीवार खस्तगी है। उसने कहा मैं दीवार खस्तगी हूँ, मुझे हाथ मत लगा, मैं गिर पड़ूंगा, देख मुझे आसरा न दे। वो तो दीवार खस्तगी है, हाथ लगाएंगे गिर जाएगा। आपके खाते में आके ये आ जाएंगे फिर। अजीज़ हम वतनों, सियासतदान एक दूसरे को बर्दाश्त नहीं करते, जिनकी आज अपनी हालत भी टक्के की हालत नहीं रहेगी जर्नैलों की, वो आकड़ के आ जाएंगे। हम आ गए हैं और हम, हम अपने मुल्क को करप्शन से निकालेंगे, उस करप्शन से निकाल के बड़ा गड़ा करप्शन का उसके अंदर डुबो देंगे। ये ये हमारी तारीख है, सतहत्तर साल तारीख यही है। एक ही तकरीर है जो लिखी हुई है, अयूब खान से था वो हो गया था और अब हम आ गए हैं और हम ज़्यादा देर नहीं रहेंगे। वो इंतखाबात कराते हुए बीस साल लगाएंगे, वो तो मजबूरी है। ये ये है, और अपनी मर्ज़ी के इंतखाबात कराएंगे। ये खेल तमाशा पाकिस्तान के वजूद के लिए इंतहाई मोहलिक है। मैं लफ्ज़ मोहलिक कह रहा हूँ। ये मोहलिक बीमारियों से भी मोहलिक तरीन बीमारी है पाकिस्तान के वजूद के लिए। हम पे तो इन्होंने इल्ज़ाम लगाया, भाई इसी के ऊपर तमाम हमारे मुल्तान के जो बैठे हैं, इनके जो एडिटर हैं, ईडीओज हैं, रिपोर्टर हैं, उनका कमीशन बनाएं। यार पंद्रह मिनट के फासले पे तो ये सारी कार्रवाई हुई है, वहाँ जाके अपनी कहानियों को तो देख लो। आप लोग भी मेहरबानी नहीं करते, इतनी तकलीफ़ नहीं करते। जो वो वारदात की जगह बता रहे हैं उनको देख तो लो। आपके अठारह के करीब अखबारों के नुमाइंदे मखदूम रशीद में बैठे हों, अठारह, उनसे पूछ लो कोई बात हुई है, कोई एक पत्ता भी हिला है, कोई ज़मीन ली है, कोई दी है, कोई थी हमारे पास। मौलाना फ़ज़लुर रहमान को अस्करी क़यादत से गिला है, मुझे आप अखबार वालों से, जो मेरे भाई बच्चे बैठे हुए हैं, आपसे गिला है। यार पंद्रह मील पंद्रह मिनट के फासले पे भी नहीं जा सकते आप।
दूध का दूध, पानी का पानी सामने हो जाएगा। आप कहेंगे, यार, ये हमारे सामने तो ये बन के बैठता है, बुज़ुर्ग है, हम चलो मुँह बंद कर लेते हैं, यहाँ तो ये तो तो सारा कुछ हुआ पड़ा है। तो ये इन सूरत हालात से हम गुजर रहे हैं। मुल्क के जो ज़िम्मेदार कहलाते हैं, वो मुझे तो मैंने उसकी शक्ल आपने किसी ने देखी हो जो आता है ये शहजाद
शहजाद अकबर।
शहजाद वो जहल अकबर है, जहल अकबर है। जो ईरान वाले कहते हैं ना, शैतान अकबर, बड़ा शैतान, अरबी में कहते हैं शैतान अकबर, ये अबू जहल अकबर है।
ये जहल अकबर है बड़ा।
इल्म ही नहीं, पता ही नहीं बेवकूफ़ को। या तो इतना बड़ा महा वो झूठा है, पता है या उस या सामने कोई कोई वजूद तो हो। अब इसकी हम वजाहत करते रहेंगे। आज हमें तो पूरे मुल्क के हालात आपसे मैंने अर्ज़ किए हैं कि सबकी ज़िम्मेदारी जो है, उन्होंने तरीका ये सोचा हुआ है कि इसको डिफेंसिव पे डाल के लोगों को उधर शुरू मशगूल कर दो और एक और वारदात लगा लो। लेकिन अब ये ज़्यादा नहीं चलेगा, पंजाब में भी नहीं चलेगा, कहीं नहीं चलेगा यार। ये तो ये बात तो वाक़तन अपनी जगह पे ये हमारे सामने है कि ये जो पंजाब का वज़ीर आला है वो नज़र ही नहीं आता कहाँ है। जो वज़ीर आज़म है, हमारी जो देखने वाली आंखें देख रही हैं, वो बेचारा कहीं है ही नहीं, वजूद भी नहीं है। तो ये ऐसे वाक़यात में मैं फिर मैं कहूँगा कि ये हमारे जो जर्नैल हजरात हैं, वो मुझे तो पकड़ें, मेरे ख़िलाफ़ तो कुछ ले के आएँ। मैं इतनी बातें करता हूँ टके टके की, मुझे पकड़ो, करो गिरफ्तार, जुर्रत है। ये होता है पॉलिटिकल वर्कर, ये होता है पॉलिटिकल लीडर। साठ साल का पॉलिटिकल कैरियर के बाद मैं कहता हूँ एक पैसा जिक्र करो, तुम्हारी मैं ज़बान खींच लूँगा। किसी जनरल में हिम्मत है, मैं उसकी ज़बान खींच लूँगा, पकड़े मुझे।
ये तो उसके उनके वर्करों के ज़रिए से बातें करते हैं। उन बेचारों को मुझे कल ही कहा किसी ने कि आज आप तरदीद जारी कर दें, मैंने कहा नहीं, पूरी रात ये पूरा ब्रिगेड जो है उनका सोशल मीडिया का सारी रात को इनको गालियाँ मुझे देने दो देने दो। आप वो गालियाँ आप ट्विटर पे देखेंगे, हैरान हो जाएँगे। जो जो उन्होंने वो बा, बातें की हैं कि ये इस तरीके से पकड़ लो, इस तरीके से निकल गया ये शो, इनका जो क्या क्या होता है वो इनका शाफात और चोर और डाकू और जावेद हाशमी बड़ा बनता है। तो ये आज कब्ज़ा ग्रुप का, इस मुल्क का सबसे बड़ा कब्ज़ा ग्रुप, वो इनका जो बड़ा नेक बंदा बनता है, बातें करता है, वो चोर निकला है। इतनी गालियाँ दी हैं, आप सुन ना सकेंगे। और मैं सुनता था और इंजॉय करता था, पागल के बच्चे क्या लगे हुए हैं क्या। उन बेचारों को इन्हीं कामों पे लगा दिए। अपने सियासी वर्करों को पाकिस्तान बनाने के बजाय दूसरे पे गालियों पे लगा दिया है वो बेचारे। मुझे उन पर नाराज़गी है ही नहीं। वो तो अपनी पार्टी को, उनके मकासद को उन्होंने तहफ़्फ़ुज़ देना है। तो ये मैं आज करना चाहता था कि इतना झूठ, कोई झूठ की भी हद होती है जो वजूद नहीं होता, जिसका नैब का चेयरमैन मुँह काला है उसका, काला मुँह वाला, इकबाल क्या नाम, जावेद इकबाल। जावेद तो मैं उसको कहूँगा नहीं, मेरा नाम भी ख़राब हो जाएगा। वो वो एक वो बड़ा इस वक्त मुल्क का एहतसाब वो कर रहा है। मैं बस बुरा नहीं कहना चाहता। फिर हमारे बाजवा साहब हैं, उनके समधी, उनके लोग, उनके उनके सारी जायदाद। भाई एक ही बार बार कहता हूँ कि एक जनरल बाजवा की जो एसेट्स हैं उसके बच्चों के, उसके वालिद साहब के, वही कौम को बता दो, आसिम के बता दो, जो हमारे पटवारी का भाई है, क्या नाम है? और तुम ना बताओ अभी, मैं बताता हूँ। उसका नाम है फैज़ हमीद, पटवारी का भाई है ना, हमारे भाई चकवाली पटवारी का सगा भाई है।
तो वो पटवारी जो है वो हमारा भाई है। ये जो ही रिटायर होगा सबसे पहले ही वाशिंगटन जाएगा फैज़ हमीद। बाजवा बाजवा भी पाकिस्तान में नहीं रहेगा। ये मेरी पेशीन गोइयाँ हैं। ये अगर मुझ पे ये इल्ज़ाम लगवाते रहेंगे, जो मेरी पचास पचपन साल की कमाई है, जो नेक नामी है, इनके ज़रिए हमें वो गालियाँ पड़वाएंगे, तो मैं नहीं छोड़ूंगा इनको। बाजवा साहब नहीं छोड़ूंगा, फैज़ हमीद साहब नहीं छोड़ूंगा। जानते नहीं आप जावेद हाशमी को। Thank you very
sir वो आप पे सर इल्ज़ाम लगे, आपने यकसर उनको मुस्तरद किया है सर, बड़े अच्छे अंदाज से सर कि भाई आपके ख़ानदान पे या आपके हवाले से ऐसा कुछ नहीं है। तो सर एक इल्ज़ाम जो लगा है ऑन रिकॉर्ड लगाया गया है, तो आप समझते हैं कि अदालतें आज़ाद हैं और आप इस पर कोई कार्रवाई कानूनी भी करेंगे, क्योंकि आपका इल्ज़ाम लगा है ना सर आपके करियर पर।
much. देखिए, हम तो खैर मैं इससे ज़्यादा पब्लिकली बात कर रहा हूँ और अपोजिशन हूँ। मैं कहता हूँ वो ले के आए। मैं अदालतों में, ये जो हमारी अदालतें हैं, ये अदालतें सारी बिकी हुई होती हैं, आईएसआई के हाथ में भी होती हैं, जर्नैलों के हाथ में भी हो गए। वो कौन सा इंसाफ देंगे मुझे? मैंने सारी उम्र अदालतों का सामना किया है। बल्कि आप कहते हैं तो कर लूँगा कानून कानून, चलो एक उसको ये तो समझ आ जाएगी कि हम चले जाएंगे। आपने जो मेरे ऊपर उन्होंने या मेरी फैमिली पे लगाया है, भाई पचास पचास साठ साल, देखें मैं, मेरे जितने दामाद हैं, तीन इंजीनियर हैं, डॉक्टर हैं, बैरिस्टर हैं, पीएचडी किए हुए हैं, तो उस सब में हमने किसी जगह पे होता है लोगों ये मुझे समझते हैं कि मैं कोई रिवायती सियासतदान हूँ। मैं नहीं हूँ रिवायती सियासतदान। मेरा एक एक बच्चा जो है, चार मेरे नवासे हैं एचिसन कॉलेज में। मैं पसंद नहीं करता एचिसन कॉलेज को, लेकिन अगर मेरी बेटियां भेज सकती हैं, मेरे दामाद भेज सकते हैं, तो मुझे, मैं उनको रोक तो नहीं सकता। मेरे बच्चे पढ़ रहे हैं बहावलपुर पब्लिक स्कूल में पढ़े हैं, वो वो पढ़ रहे हैं आज भी लॉरेंस कॉलेज के अंदर, दो तीन।
वो पढ़ के हसन अब्दाल के कॉलेजों में से, वो पढ़ रहे हैं कनाडा के अंदर, वो पढ़ रहे हैं ऑस्ट्रेलिया के अंदर। हमारी ये समझते हैं कि वही मैं कोई रिवायती सा बंदा हूँ, लेकिन इसके बावजूद मेरे भांजे लंदन से आके अब वो एक वहाँ पे लेक्चर है मेरा भांजा। हर आदमी जो है यूनिवर्सिटी में है वो। तो वहाँ साहिवाल में किसी को ये तमाम लोग जो हैं, इनमें भी किसी ने अगर दस रुपए की ज़्यादती वो करेगा, अगर वो ट्रैफिक की खिलाफ वर्जी भी मेरा दामाद, मेरे भांजे, मेरे भतीजे, मेरे नवासे अगर वो करेंगे, उसकी जिम्मेवारी मुझ पे है। फिर मैंने उनकी तरबियत सही नहीं की। मैं वो पॉलिटिकल वर्कर, मैं बड़ा आदमी नहीं हूँ। मेरी फैक्ट्रियाँ नहीं हैं, शुगर मिलें नहीं हैं, टेक्सटाइल मिलें नहीं हैं। छोटी छोटी जो यूनिट्स हैं वो हैं हमारे, ज़मीनें भी हैं। जो ज़मीनें कल वो सैकड़ों रुपए के मिलते थे, आज हमारा एक एक मरला जो है चालीस पचास लाख तक हमें वो पैसे में देते हैं उन्हीं ज़मीनों को जो हमारे बाप दादा परदादा ने। हम तो इस इजाफा नहीं कर सकते, हम वे बेची हुई हैं, रिकॉर्ड उठा के देख लें, तीन नस्लों का रिकॉर्ड उठा के देखें। मेरी ज़मीन जो मेरे वालिद की थी, मेरे भाइयों की, उससे कम हो गई, मेरी ज़मीन बाकी सबसे कम हो कम हो के मैंने बेच दी। क्यों? इसी कि मैं अगर सियासत कर रहा हूँ तो लोगों के पैसे पे ना करूँ, इसलिए जाएंगे अदालत भी जाएंगे। मैं हम देखें ना, ये अभी हमारा उन्होंने मेरा मीटर उन्होंने निकाला, जैद बाहर के भी तीन मीटर उड़ा दिए, फिर क्यों लगाए उन्होंने वहाँ? हम उनके पास नहीं गए, हम अदालत में गए हैं और अदालत ने उनको कहा कि हम तुम्हें कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के अंदर कर देंगे, जाओ वहाँ मीटर लगा के आओ। ये अभी कल की बात है। हम पंद्रह दिन बगैर मीटरों के बैठे रहे हैं, हमने इनकी मिन्नत नहीं की किसी की, अदालत में गए हैं, तो इसके लिए भी चले जाएंगे।
बहुत शुक्रिया सर।
कीमतों में इजाफा किया गया है महंगाई।
मैंने कह भी रहा हूँ, ये बड़ा जुल्म हुआ है और ये पहली दफ़ा नहीं हुआ और मज़ीद भी होगा, क्योंकि इनके पास कोई वो तरीक़ाकार है ही नहीं।
ठीक।
ये जो हुकूमत है, ये मामलात को, ये देखिए, एक पूरी की पूरी फ़ज़ा बनाई जाती है, फिर भी चीज़ें नीचे आती हैं। ये इन कामों के लिए आए ही नहीं, वो लूट मार करने के लिए आए हैं। कोई एक आदमी उनकी हुकूमत का हो जो मुलव्विस ना हो इस माफियाज के अंदर। माफिया कैसे हैं? ये लोगों का खून चूस रहे हैं पेट्रोलियम की कीमतें बढ़ाकर।